हेलो फ्रेंड्स, आपने सिलेबस देख लिया यूपीएससी का। सिलेबस तो मैंने डिस्कस कर दिया। आपके कमेंट आ रहे हैं कि यूपीएससी में कौन-कौन से बुक पढ़े जाएं, क्या इंपॉर्टेंस है बुक की, ये सारी बातें मैं इस वीडियो पे कवर करूंगा। मैं एक पीडीएफ फाइल से आपको बता रहा हूँ, मैंने हैंड राइटिंग में लिखा हुआ है, आपको बता रहा हूँ कि कौन-कौन से बुक होंगे, ncert के अलावा कौन-कौन से बुक पढ़ना चाहिए, कौन से ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, उसको देखना है। देखिए, मैं जो booklist बता रहा हूँ ये मुझे अच्छा लगता है, हो सकता है आपकी booklist अलग हो, तो घबराइएगा नहीं। हो सकता है आप मुझसे भी बेहतर जानते हो या कोई और टॉपर का होता हो, देख लेंगे, उसको भी देख सकते हैं, ऐसा बात नहीं है। देखिए, मैं अपनी तरफ से बता रहा हूँ, हो सकता है आपके लिए हेल्पफुल हो, लेकिन आप मेरी पूरी तरह हंड्रेड परसेंट strategy फॉलो करो ये भी ज़रूरी नहीं है, क्योंकि हो सकता है आपकी strategy मुझसे भी बेहतरीन हो या आपकी ये strategy अच्छी ना होते हुए भी आप उस पर अच्छा करते हो, तो ये आप पे डिपेंड करता है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। हिस्ट्री की क्लासेस से शुरुआत करता हूँ कि हिस्ट्री किससे पढ़ी जाए, कहाँ से पढ़ी जाए। तो देखिए, मैं जो हिस्ट्री की, अ, प्रीफर करता हूँ, मैं सिर्फ ncert बोलता हूँ। ncert या लेक्सिकॉन पढ़ लीजिए, ये इनफ रहता है। ncert पढ़ लीजिए, आपके लिए इनफ होगा। लेकिन हिस्ट्री एक मात्र ऐसा सब्जेक्ट है जिसके लिए आपको ओल्ड ncert पढ़नी है, ओल्ड ncert पढ़नी है, ठीक है, ओल्ड ncert पढ़नी है, ओल्ड भी पढ़ना है, साथ ही आपको न्यू भी देखना है। न्यू से क्वेश्चन बनते हैं आजकल, इसलिए न्यू भी देखनी है। तो शुरुआत करता हूँ। देखिए, हिस्ट्री में क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक आपको ncert पढ़नी है। क्लास सिक्स में ncert का नाम है आवर पास्ट इंग्लिश में, और हमारे अतीत करके है, और हमारे अतीत दो, हमारे अतीत तीन क्लास सिक्स सेवन्थ एट्थ में है। ये ncert का नाम है, आप ले लीजिएगा, पतली पतली किताबें हैं। उसके बाद इलेवेंथ में आता है भारत और सम, और नाइन्थ में आता है भारत और समकालीन विश्व प्रथम, और भारत और समकालीन विश्व द्वितीय आता है टेंथ में। ये दोनों बुक आती हैं वर्ल्ड हिस्ट्री की हैं, ये वर्ल्ड हिस्ट्री की हैं। ये आपको मेंस में जो जीएस फर्स्ट पेपर में, जीएस फर्स्ट पेपर में जो वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़नी है उसके लिए बेहतरीन मार्गदर्शन करेगा, ठीक है, उसके लिए बेहतरीन मार्गदर्शन करता है। उसके अलावा वर्ल्ड हिस्ट्री की बात करते हैं, वर्ल्ड हिस्ट्री, अ, फिर आती है इलेवेंथ में। इलेवेंथ में वर्ल्ड हिस्ट्री के तीन पार्ट हैं, उसको भी आप देख सकते हो। इसके अलावा, अ, इलेवेंथ ट्वेल्थ में ओल्ड ncert में देखिए मैंने लिखा भी है कि ओल्ड ncert, देखिए ओल्ड ncert में तीन बुकें आपको पढ़नी है। बेसिकली इन बुकों को पढ़ना है, और किसी बुक को पढ़ें या ना पढ़ें ncert में, लेकिन इन तीनों बुक को आपको पढ़ना है। ये समझ लीजिए आपके लिए गीता, कुरान, भागवत गीता कुछ भी समझ लीजिए। ncert, ये वाली ncert हर्ट है आपकी सिविल सर्विस तैयारी में, ias pcs की तैयारी कर रहे हैं तो ये आपका हर्ट समझ लीजिए, एक हर्ट है ये ओल्ड ncert। इसमें प्राचीन भारत पढ़नी है आर एस शर्मा की, आपको आर एस शर्मा की बुक पढ़नी है प्राचीन भारत, बहुत बेहतरीन तरीके से लिखी है। मध्यकालीन भारत सतीश चंद्रा की है और आधुनिक भारत विपिन चंद्रा की है। ये आधुनिक भारत देख रहे हैं ना, आधुनिक भारत के अलावा, इसके अलावा आप स्पेक्ट्रम फॉलो कर सकते हो। स्पेक्ट्रम, स्पेक्ट्रम फॉलो कर सकते हो। स्पेक्ट्रम थोड़ी छोटी बुक होती है, इतनी बड़ी सी बुक है, छोटी सी बुक होती है और बहुत बेहतरीन तरीके से लिखा है, बहुत विस्तार से लिखा हुआ है, आप उसको देख सकते हो स्पेक्ट्रम में, वो भी बहुत ही हेल्पफुल होगा आपके लिए, आधुनिक भारत के लिए। उसके अलावा न्यू NCERT में तीन सीरीज हैं, थीम्स ऑफ इंडिया, भारतीय, भारतीय इतिहास की भूमिका करके फर्स्ट सेकंड थर्ड करके इलेवंथ और ट्वेल्थ में दिया गया है। ये आपको पढ़नी है, पढ़नी है, समझे। यहाँ से आजकल क्वेश्चन ias पूछता है, ias के जो क्वेश्चन है उसको इसने बॉक्स बना के रखा हुआ है, बॉक्स बना के रखा हुआ है पीटी के, खास करके इससे पीटी के क्वेश्चन बहुत फंसते हैं, पीटी के बहुत क्वेश्चन फंसते हैं। लेकिन अगर आपने ओल्ड NCERT पढ़े बिना इसको पढ़ोगे ना तो बहुत बकवास लगेगी, रियलिटी बता रहा हूँ, बहुत बकवास लगेगी। और साथ ही साथ ये न्यू वाली NCERT आपको आर्ट एंड कल्चर, जो आपका कला और संस्कृति पढ़ना है, उसके लिए आपको बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। सोसाइटी के लिए आता है कि सोसाइटी किससे पढ़े, भारतीय समाज करके फर्स्ट पेपर में आता है, जीएस फर्स्ट पेपर, भारतीय समाज, ठीक है, भारतीय समाज करके जीएस फर्स्ट पेपर मेंस में आता है, जीएस फर्स्ट में। उसके लिए कौन सी बुक प्रेफर करना चाहिए, तो यहाँ पे है सोसाइटी के लिए सोशल साइंस करके, ये देखिए इलेवन ट्वेल्थ में सोसाइटी की है, लेकिन मैं प्रिफर करूंगा कि आप इलेवन ट्वेल्थ का, इलेवन ट्वेल्थ का आप वो पढ़ लो, दो चीज़ें पढ़ लो सोसाइटी के लिए। पहली NCERT की बात कर रहा हूँ, फिर उसके बाद अलग से बता रहा हूँ। NCERT में इलेवन ट्वेल्थ में आती है पॉलिटी की, जो पॉलिटी की वीडियोज आती हैं, पॉलिटी की जो NCERT उसको पढ़ लीजिए, राज्य व्यवस्था की। उसके अलावा आप पढ़ सकते हो, आप इसके अलावा पढ़ सकते हो सोसाइटी की इलेवन ट्वेल्थ में जो सोसाइटी भारतीय समाज करके दिया हुआ है इलेवन ट्वेल्थ, उतना इनफ है सोसाइटी के लिए। इसके अलावा विजन ias का, मैं विजन ias का बता रहा हूँ, विजन ias का नोट्स आता है, प्रिंटेड नोट्स आता है विजन ias का, कोचिंग नोट्स आता है, उसको पढ़ लीजिए, वो इनफ रहेगा। अगर आपको विजन नहीं मिल रहा है तो दृष्टि ias भी बहुत बेहतरीन तरीके से बनाती है, लेकिन ध्यान रखिएगा दृष्टि ias का आपको क्या पढ़ना है, दृष्टि ias का यहाँ पे लिख रहा हूँ, दृष्टि का आपको प्रिंटेड नोट्स पढ़ना है, प्रिंटेड नोट्स पढ़ना है, क्या, भारतीय समाज का, भारतीय समाज का प्रिंटेड नोट्स पढ़ना है, ठीक है। इसके अलावा अगर आप चाहो तो किसी कोचिंग का नोट्स आपको मिल जाए तो वो भी पढ़ सकते हो सोसाइटी के लिए। कभी मौका लगा तो मैं भी बता दूंगा आपको, पूरा पीडीएफ फाइल कंप्लीटेड है, कभी क्लास लगाने की टाइम लगेगा तो अभी अभी क्या है कि आपका संविधान चल रहा है, कॉन्स्टिट्यूशन चल रहा है, और उधर ज्योग्राफी का मैं अभी मैप बना दिया हूँ, मैपिंग कर दिया हूँ, आज शायद अपलोड कर दूंगा, ये वीडियो कल आपको मिलेगा, ये संडे को बना रहा हूँ। आर्ट एंड कल्चर के लिए सवाल आता है, आर्ट एंड कल्चर के लिए, आर्ट एंड कल्चर के लिए एक आती है नितिन सिंघानिया, नितिन सिंघानिया सर की आती है, नितिन सिंघानिया, ठीक है, निया, ठीक है, स्पेलिंग देख लीजिएगा। नितिन सिंघानिया की एक बुक आती है आर्ट एंड कल्चर के लिए इनफ है, बहुत बेहतरीन तरीके से हिंदी और इंग्लिश में सेम टू सेम है, मतलब हिंदी लैंग्वेज में भी मिल जाएगी, इंग्लिश लैंग्वेज में। इसके अलावा इलेवंथ में एक NCERT आती है, introduction of art and culture, introduction of Indian art. ये समझ लीजिए बेसिक लेवल पे बहुत बेहतरीन तरीके से बताया है इसको NCERT को। मैंने, मुझे आर्ट एंड कल्चर कभी समझ नहीं आता था, लेकिन मुझे जब ये NCERT पढ़ी तो थोड़ा बहुत मुझे नॉलेज हुआ, फिर मैंने नितिन सिंघानिया को फॉलो किया। ये नहीं है कि ये इनफ नहीं है, ध्यान रखिएगा ये इनफ नहीं है आपके लिए, इनफ नहीं है, आपको नितिन सिंघानिया पढ़ना है, ठीक है, नितिन सिंघानिया पढ़ना है। इसको पढ़ के समझ मत लेना कि मैं आर्ट एंड कल्चर का आपने पूरा पढ़ लिया। ज्योग्राफी की बातें करते हैं, ज्योग्राफी में आपको लेटेस्ट NCERT पढ़नी है, लेटेस्ट जितनी भी नई से नई हो, मतलब जितनी सबसे नई वाली NCERT पढ़नी है, क्योंकि इसके डेटा बदलते रहते हैं। आप अगर पढ़ सको तो क्लास सिक्स से लेके ट्वेल्थ तक आपको NCERT पढ़नी है, ठीक है। क्लास सिक्स से लेके एट्थ तक बहुत बेसिक दिया गया है जिसको आप देख सकते हो। इसके अलावा, इसके अलावा आप चलिए नाइन्थ में, नाइन्थ और टेंथ में इंडियन ज्योग्राफी की चार, दो बुकें हैं। इंडियन ज्योग्राफी की, इंडियन ज्योग्राफी की भारतीय भूगोल की दो बुकें हैं। ये समझ लीजिए बहुत बेसिक तरीके से बनाया गया है, बेसिक लेवल पे बनाया गया है, बेसिक है, और इसको पढ़ना है आपको। यहाँ से 2018 में भी मैंने क्वेश्चन देखा था इसके, और कई साल मैंने देखा है कि NCERT के ज्योग्राफी के क्वेश्चन एकदम सीधे NCERT से आते हैं पीटी में, और मेंस में भी आपको आएंगे। मैं बता रहा हूँ मेरा ज्योग्राफी ऑप्शनल है। मैंने खुल्लर मैम की बुक पढ़ी, इतनी मोटी वाली, इतनी मोटी सी है करीब, खुल्लर की पढ़ी, माजिद हुसैन की पढ़ी, फिर भी मैं NCERT जितनी अच्छे से समझता हूँ, NCERT जितनी अच्छे से लिखी है, मुझे कोई भी बुक नहीं लगती। जितने सरल शब्दों में दो तीन, अ, मतलब पचास साठ पेज में NCERT ने जिस चैप्टर को समझा दिया जितनी सरलता से, उतना किसी बुक नहीं पढ़ाया है, ठीक है। बहुत बकवास लिखा गया, बहुत ज़्यादा लिखा गया, उतना ज़्यादा आपको नहीं पढ़ना है। अगर आपका जीएस में ही है, ऑप्शनल है तो पढ़ना पड़ेगा। जीएस के लिए मैं प्रिफर करूंगा, जीएस के लिए आपको क्या करना है, NCERT पढ़िए, कौन कौन सी NCERT पढ़िए, देखिए यहाँ पे लिखा हूँ, नाम बता रहा हूँ। आपको पढ़ना है नाइन टेंथ का NCERT मस्ट न्यू वाली, और इलेवन ट्वेल्थ की, इलेवन ट्वेल्थ में कुल मिला के चार से पाँच NCERT आती हैं, चार या पाँच NCERT आती हैं, सबको पढ़ना है। कुल मिला के आपको छः सात NCERT, NCERT पढ़नी है ज्योग्राफी के लिए। इसके अलावा आप अगर बुक पढ़ना चाहते हो तो माजिद हुसैन सर लिखते हैं, बहुत बेहतरीन तरीके से लिखते हैं, माजिद हुसैन की पढ़ सकते हो, ठीक है।
मेरे वीडियोस देख सकते हो आप, मेरे ही वीडियोस देखिए, मैपिंग की मैं वीडियोस बनाता हूँ, बहुत सारी वर्ड मैपिंग की बना दिया हूँ, आप उसको देखो, आपके लिए हेल्पफुल होगा, बहुत हेल्पफुल होगा, मैंने बहुत मेहनत की है। साथ ही आप अगर चाहो तो खुल्लर अगर ले सको, पढ़ सको खुल्लर की बुक, क्योंकि ये करीब आठ नौ सौ पेजेज की है, आपको महंगा मिलेगा, इसको पढ़ सको तो ये एक इनफ बुक है, आपके ऑप्शनल के लिए भी होगा, आप जीएस के लिए भी इसको पढ़ सकते हो, कोई भी चीज़ें। अब चलिए नाम देख लेते हैं कि इलेवन ट्वेल्थ में इसका नाम क्या है। भारत का भौतिक पर्यावरण, इस पे मैंने पूरा का पूरा दस वीडियो बना रखा है, आप उसको देख लो, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके आईएएस के लिए। इससे बहुत क्वेश्चन आते हैं, सीधे क्वेश्चन पीटी के आते हैं, पीटी के एकदम मतलब फेवरेट बुक है ये। यहाँ से भारत का भौतिक पर्यावरण, फिजिकल एनवायरनमेंट ऑफ इंडिया, ये बुक का नाम है। ये बहुत बेसिक बुक है, इसको पढ़ना ही है। फंडामेंटल ऑफ फिजिकल ज्योग्राफी, ये भी इंपॉर्टेंट है, इससे भी क्वेश्चन फंसते हैं, इससे बहुत क्वेश्चन आते हैं इन दोनों से, इलेवंथ वाली एनसीईआरटी। और ट्वेल्थ में human geography, human geography and people and economy, ये है ट्वेल्थ की। ट्वेल्थ की ये मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, पीटी में इससे क्वेश्चन कम बनते हैं, बनते हैं ऐसा नहीं कि नहीं बनते, लेकिन मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए इकोनॉमिक्स की बात करते हैं। इकोनॉमिक्स में, इकोनॉमिक्स में आती है इलेवन, आप पढ़ना चाहो तो सिक्स से लेके ट्वेल्थ की न्यू एनसीईआरटी पढ़ लो, ठीक है। लिख तो दिया हूँ सारे, देखिए सिक्स में इकोनॉमिक्स है, नाइन्थ में इकोनॉमिक्स है, और नाइन्थ में इसका नाम इकोनॉमिक्स है, इकोनॉमिक्स डेवलपमेंट है, ये सब, ये जितनी बुक लिखा हूं मैं ये इंपॉर्टेंट है आपको। Economics, economics development, economics development, Indian economics, ये दो बुक लिख रहा हूँ ट्वेल्थ की, जो micro and macro. Micro economics को बोलते हैं सूक्ष्म अर्थव्यवस्था, सूक्ष्म, ठीक है। मैक्रो को बोलते हैं, मैक्रो को बोलते हैं बड़ी बृहद अर्थव्यवस्था। आपको ये दोनों बुक तो पढ़नी है भैया, बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से पढ़नी है। साथ ही जो मैं प्रेफर करूंगा आपको, अगर इकोनॉमिक्स की और बुक पढ़नी है तो ये दो इलेवन ट्वेल्थ की तो पढ़नी पढ़नी है। इसके अलावा आपको रमेश सिंह की बुक मिल जाएगी, रमेश सिंह, रमेश सिंह की बुक मिल जाएगी आपको मार्केट में अवेलेबल होगी, आप देख लीजिएगा, आपको वहाँ पे आपको रमेश सिंह की बुक मिल जाएगी, बहुत ही बेहतरीन तरीके से था। फिर से लिख रहा हूँ, रमेश सिंह, रमेश सिंह की बुक है, बहुत बेहतरीन है, कंप्लीट इकोनॉमिक्स पढ़ा देता है। साथ ही अगर आपको इसमें भी नहीं समझ में आ रहा है तो मैं जो प्रेफर कर रहा हूँ, मैं किसी कोचिंग का वो नहीं दे रहा हूँ, मैंने दृष्टि आईएएस का एक आता है क्विक बुक, दृष्टि आईएएस का क्विक बुक आता है, क्विक बुक पीटी के पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूँ, क्विक बुक करके आता है, ठीक है, उससे आप पढ़ सकते हो। इसमें भी पीटी के नाम पे आपको इकोनॉमिक्स की बड़ी अच्छी पहचान, अपनी पकड़ बनवा देंगे। उसके बाद आप रमेश सिंह प्रेफर करो। रमेश सिंह मोटी पड़ती है, बोरिंग लगने लगता है बच्चों को। इन्वायरमेंट के लिए क्या पढ़ें? इन्वायरमेंट के लिए ये इनफ है। बायोलॉजी इलेवन चैप्टर तेरह से लेकर सोलह तक ट्वेल्थ की बायोलॉजी आप पढ़ सकते हो, बहुत बेहतरीन तरीके से आपको इन्वायरमेंट समझा देगा।
उसके अलावा देखिए मैंने कुछ NCERT की यहाँ पे फ़ोटो भी डाल रखी है, आपको मैं दिखा दे रहा हूँ। जैसे ये देखिए हमारे अतीत फर्स्ट, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ये इंपॉर्टेंट है, ये, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी इंपॉर्टेंट है। आपको ये सारी चीज़ें आपको मैं अपने Telegram channel, Telegram channel future with Ashutosh पे ये पूरा पीडीएफ आपको अपलोड कर दे रहा हूँ। FUTURE WITH ASHUTOSH वीडियो के साथ ये पीडीएफ आपको अपलोड हो जाएगा। आप चैनल को वहाँ पे भी ज्वाइन करिए, इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और वहाँ पे TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन करिए, जहाँ पे लिंक भेजता हूँ और हम आपसे बातें करते हैं। आप कोई क्वेश्चन करते हो, डिस्कशन मैंने, मैं करता हूँ, आपके क्वेश्चन का मैं आराम से आंसर दे देता हूँ। और दूसरी बात, आप मुझे फेसबुक पेज पे भी इस नाम से फॉलो कर सकते हो, जहाँ पे मैं अपनी पर्सनल चीज़ें बताता हूँ। वहाँ पे बहुत ज़्यादा पढ़ने पढ़ाने की बातें नहीं है, कुछ चीज़ें पर्सनल भी होती हैं, ठीक है। नहीं तो मैं कहूँ कि वहाँ भी पढ़ने की बात है, ये गलत बात होगी। चलिए, उम्मीद कर रहा हूँ आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करिए, like, subscribe and share the channel, और लोगों तक पहुँचाइए। बड़ी मेहनत हो रही है इस चैनल पर।